प्यार तेरा पाने को, हमने अपना सब कुछ खोया, प्यार तेरा पाने को हलो, नमस्कार, एक्शन बॉरी बॉर्ड म्यूजिक में आप सब का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आए इस वीडियो में मैं बहुत ही प्यारे से गीत का लोटशन बता रहा हूँ हमने अपना सब कुछ खोया प्यार तेरा पाने को, यह मुकेश जी द्वारा गाया हुआ, बहुत ही प्यारा गीत है और इस हमारे गीत का जो हमारे स्केल है, वो डी, डी शार्फ है, माइनर और मैं को नोटशन आपको बताऊं ग वो तो आप इसको बहुत ही आसानी से बजाले गायर तो आप इसको बहुत ही रहा जालें हैं क्योंकि ज़्यार नोटशन बताऊंगा, इस तरह हम इसको बहुत को ऐसे क्ले हैं तो छिए करンド Shafdенного को ठीक है तो आई शुरू करते हैं किस तरह हमारा ये बज़ेगा और इसको आपको अच्छे से देखें दो तीन पर पहले वीजियो को कंटीन्यू देखें और फिर आप प्रैक्टिस करें तो आप इसको बहुत अच्छे तरीके से गा भी लेंगे और बजा भी लेंगे और कोई हमने अपना सब कुछ खोया पादेरा पाने को ठीक, इस तरहाँ हमने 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 दे नी सा हमने अपना रे मामा ती बुर्मा अपना हमने अपना रे नी सा रे मामा सब कुछे, सब कुछे मा पाधा, सब कुछे मा पाधा खोया खोया पामा गरे, खोया पामा गरे, प्यार प्यार जो प्यार है उसको आपको एक सा तीनो जो है सरगमे लेनी है प्यार प्यार रे गामा प्यार तेरा प्यार तेरा गासा नी तेरा तेरा जो होगा उसका सरगम होगा गासा नी प्यार तेरा रेगामा गारे, प्यार तेरा, रेगामा गासानी पाने कू सानीरी रि पाने कू सानीरी रि पाने कू सानीरी रि इस तरहा यह मारी फ़स्ट लाइन आएगी परसा देख्या हम ने अपना रे नी सारे मामा सब कुछ खोया मापधा पामागारी गागे रि गमागा सानी पाने कू सानीरी रि ठीक है इतना बजने के बाद में फिर जो अगली लाइन आएगी छोड़ दिया की प्यारन तेरे यह सकेंड लाइन होगी चोड़ दिया की प्यारन तेरे चोड़ दिया की प्यारन तेरे और यह लाइन दो बार बजेगी दोनों बार थोड़ी थोड़ी अलग है ठीक है पहली बार क्या होगी छोड़ दिया क्यूं पहले छोड़ पा नी नी छोड़ दिया क्यूं दिया क्यूं में तीन बार नी दिया क्यू, छोड़े, छोड़े, दिया क्यू, इस्ते हां छोड़े, दिया क्यू, प्यारने, प्यारने, निसानिदा, प्यारने तेरे तेरे पा मा मा पानी तेरे पा मा मा पानी और उसके बाद फिर दुबारा वही छोड़ दिया क्यूं प्यार ने तेरे अब यहाँ पे प्यार तक तो सेम है प्यार ने तेरे तेरे चिले दाएगा तेरे में पा मा मा प्यार चोड़ दिया क्यूं प्यार ने तेरे इस तरह दर दर भटकाने को दर दर भटकाने को दर दर पहले दर दर में मामा दो बार दर दर भटकाने का सरगन थोड़ा बड़ा है भटकाने मामा पाधा धानी पा मामा पाधा धानी पा भटकाने मामा पाधा धानी पा भटकाने को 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 पामागा स्वरी यहाँ पे को थोड़ा अलग है को इस तरह आएगा पामा गामा गारे को दर दर भटकाने को प्यार देरा पाने को प्यार देरा पाने को फिर वही लाइना जाएगी इस तरह हमारा ये पूरा इस्थाई आएगा और उसके बाद फिर हमारा वही लाएना जाएगी हमने अपना सब कुछ खोया पाद देगा पाने को ये हमारा इस्थाई इस तरह बजएगा उसके बाद में इसमें म्यूजिक आजाएगा पहले हम आपको एब बाद म्यूजिक बजा कर दिखाते हैं और फिर म्यूजिक का नुरसन मताते हैं म्यूजिक बहुत ही प्यारा है, ठीक है? इस तरहा है ये म्यूजिक बजिक के आयेगा ठीक है? जो उसमें गाने में बजा है एक बार मैं आपको फिर से और बजा के दिखा देता हूँ इस तरहा अब आए इसका भी सरगम देखते हैं इसमें फ्रेज के हिसाब समय बताऊंगा तो आप उसको सही तरह से समझ पाएंगे पहला फ्रेज क्या होगा? और म्यूजिक आप जरूर लिख लें क्योंकि music अगर लिखेंगे नहीं आप तो वह समझ में नहीं आए और बजाना मुश्किल होगा music का पहला फ्रेज और जैसे हमने जो Westminster इस्पीड में बजायाуйте उसी Spirit में music बजेगा अगर उसी Speed में आप नहीं बजा पाते हैं तो पहले उसको slow में तायर करें किजिए गमरे गापा, गमरे गापा, इस तरह, गमरे गापा, गमरे गापा, पहला फ्रेज, दूसरा, धानी धापा मा, धानी धा, ये आपको एक साथ लेने है, दूसरा फ्रेज, तीसरा, पागा, ये तीसरा फ्रेज को आर चूसरा, गामा रे गापा गामा रे गापा गामा रे गापा इस तरह यह मारा चोटा प्रेजवा पाचवार धा नी रे नी धा मा इसके बाद चटा फ्रेज पागा फिर वह ही पागा पागा चटा फ्रेज सात मा अजो फ्रेज होगा उसमें आपको थोड़ा ध्यान देना होगा नी मा गा मा रे नी ओ स्वरी नी मा गा मा रे गा नी चीक है यहाँ पर शुद्धिनी और कोमलनी दोनों ही लगेंगे जब हो उपर जाएंगे तो कोमलनी से जाएंगे इस पर हाँ पिसे देखें नी मा गा मा रे गा नी उसके बाद में जो सात मा फ्रेज होगा वो होगा नी सा धानी रे आठमा फ्रेज गा सा नी पा मा इस तरह यह म्यूजिक पूरा बज़के आएगा मैं फिर से आपको एक बार सुलो में बज़ा कर दिखाता हूं इस दोसे तरह यह मुज़के आपको एक लिखाता हूं इस तरह आपको यह त्यार करना है तो सबसे पहले स्थाई और प्लस म्यूसिक इस वीडियो में इतना ही आप त्यार करें इसके बाद में अब आएगा अंतरा मैं आपको अगले पार्ट में बताऊंगा क्योंकि ये इतना जब तैयार हो जाएगा आपका आच्छे से तब ही हम आगे बढ़ेंगे अगर पूरा एक साथ बजाने कोशिश करेंगे तो गाना गलत हो जाएगा ठीक है तो इस तरह आप इसको प्राक्टिस करें और अगर आप सीखना चाहते हैं तो क्लास जॉइन करें और क्लास जॉइन करके कोई भी गाना आप मुझसे सीख सकते हैं यूटूब के तो जो मैं आपके लिए डाल ला हूँ इसमें आप देख करके बजा सकते हैं तो हम तुरंत ही आपको रूख लेते हैं कि यहां गलत हो रहा इसको इस तरह बजाएए तो क्या होता एक गीत आपका बहुत ही जल्दी तयार भी होता है और पूरे confidence के साथ तयार होता है आपको यह भी एकिन होता है कि हमारा गीत बिल्कुल हम सही बजा रहे है ऐसे आप बज से ही सीख सकते है ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्क्राइब